प्रिय विद्यार्थियों, कक्षा 12 के जो भूगोल विषय के विद्यार्थी है उनके लिए आज का वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। विषय भूगोल प्रायोगिक जो है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। कक्षा बारहवीं बोर्ड परीक्षा जो है उसमें आपके कुल 30 नंबर की प्रायोगिक परीक्षा होगी। तो उस 30 नंबर की प्रायोगिक परीक्षा में अध्याय एक से लेकर चार तक जो अध्याय हैं उनमें से प्रश्नों प्रश्नों से संबंधित लिखित परीक्षा होगी, वो कुल पंद्रह अंकों की होगी, जिसमें पाँच प्रश्न पूछे जाएंगे कुल, और जिनमें से प्रत्येक प्रश्न है वो तीन अंक का होगा। तो पाँच इंटू तीन यानी कि पंद्रह अंकों की वो लिखित परीक्षा होगी। तो इसका मतलब हुआ कि एक लिखित परीक्षा जो प्रायोगिक की होती है उसमें आपको कुल चार ही पाठों का अध्ययन करना है। उन चारों पाठों में से आपके पंद्रह अंक के प्रश्न होंगे पाँच। अच्छा, इसके अलावा आपका जो पुस्तक है प्रायोगिकी की, उस पुस्तक में पांचवा जो पाठ है वो है क्षेत्रीय सर्वेक्षण अभिलेख। तो उससे संबंधित जो आप अभिलेख फाइल तैयार करेंगे एक, यानी गांव के अंदर सर्वे करके आप अभिलेख फाइल तैयार करेंगे, वो चार अंकों की होगी और उससे संबंधित मौखिक प्रश्न जो है वो वाइवा के रूप में प्रैक्टिकल एग्जामिनर आपको पूछेगा, वो एक अंक का होगा। यानी क्षेत्रीय सर्वेक्षण अभिलेख जो है पांचवा पाठ वो पाँच अंक का होगा। अच्छा, इसके अलावा प्रायोगिक अभिलेख और जो मौखिक है, यानी आप आपने जो एक से लेकर के जो आपके Syllabus के पांच पार्ट है तो इनमें से चार पार्ट ही मान लीजिए, पांचवा तो सर्वेक्षण का हो गया। तो इन चार पार्टों से संबंधित जो आप प्रायोगिक अभिलेख यानी फाइल तैयार करेंगे, उस फाइल में आप कुल जो कार्य करेंगे वो आठ अंकों की आपकी फ़ाइल तैयार होगी। उससे संबंधित मौखिक जो है वो दो अंकों की होगी। तो ये फाइल कुल आठ नंबर की है। हमेशा के सालों में फाइल है माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की तरफ से प्रायोगिक पुस्तिका में ही हम काम करते हैं, वही फाइल के रूप में काम में लेते हैं, प्रायोगिक अभिलेख होता है। लेकिन इस बार आपको एक अलग से फाइल तैयार करनी पड़ेगी, जिसके बारे में आपको आपके लेक्चरर भी बता देंगे। मैं भी वीडियो के ज़रिए आपको फाइल किस तरह से बनेगी उसके बारे में भी आने वाले समय में बता दूंगा। और इससे प्रैक्टिकल की जो मौखिक है वो दो अंकों की होगी। अच्छा, इसके अलावा आपके जो छठा पाठ है अध्याय छः स्थानिक सूचना प्रौद्योगिकी, यह विलोपित कर दिया गया है, यानी कि यह डिलीट कर दिया गया है, Syllabus में नहीं है। ये छठा पार्ट आपके Syllabus में नहीं है, इसको नहीं पढ़ें। एक से पाँच पार्ट ही है, जिसमें से चार शुरू के जो वो इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि लिखित परीक्षा जो पंद्रह अंकों की होगी उसमें ये शुरू के चार पार्ट आपके आएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।